दोस्तों, अगर इंडिया में एक ऐसी कंपनी एग्जिस्ट करती थी जिसके अंदर आपको ब्रांड वैल्यू, जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस, जिसके अंदर आपको बिल्ड क्वालिटी और एक स्टैंडर्ड देखने को मिलता था, वो थी आपकी अनडाउटेडली ford. आज के डेट में भी जिसके पास में ford की figo है या फिर endeavour है या फिर उसकी इको स्पोर्ट है, वो अपनी गाड़ी को नहीं बेचना चाहते हैं, वो उसको लाइफ टाइम चलाना चाहते हैं, क्योंकि उनके जैसी क्वालिटी आज की डेट में भी आपको किसी ब्रांड में नहीं देखने को मिलती। फोक्सवैगन और स्कोडा कुछ ऐसे ब्रांड है जहां पर आप उसको कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन ford की जो बिल्ड क्वालिटी और जो परफॉर्मेंस थी वो बहुत जबरदस्त थी, अनमैच थी। इनफैक्ट मैं यहाँ पर आपको एक बात और शेयर करना चाहूंगा कि ford की endeavour जब भी मार्केट से गई, जब ford ने एग्जिट किया इंडिया से, उसके बाद में endeavour के प्राइसेस सेकंड हैंड मार्केट में बढ़ गए, क्योंकि इस गाड़ी की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई, क्योंकि नए सेल्स होने बंद हो गए। और आज मैं आपको बताने वाला हूं एक गुड न्यूज कि शायद ford इंडिया में एंटर कर सकती है तीन नई गाड़ियों के साथ में। और यहाँ पर मैं आपसे ये भी शेयर करना चाहूंगा कि इन तीन गाड़ियों का यहाँ पर नाम को पेटेंट करवाया गया है, यहाँ पर बुक करवाया गया है और इनको ट्रेडमार्क करवा लिया गया है। नमस्कार दोस्तों, आप हैं EM cars everymade cars पर, जहां पर आपको automotive related all sorts of information provide की जाती है विद कंप्लीट ऑनेस्टी। अगर आपको इसी तरह का कंटेंट देखना पसंद है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, जिन तीन गाड़ियों के बारे में हम बात करेंगे, मैं उनके बारे में आपको एक एक डिटेल बताऊंगा, क्या कुछ हमको उनमें देखने को मिल जाता है और किस तरीके की वो गाड़ियां हैं। सबसे पहले जो गाड़ी यहाँ पर इंडिया में आ सकती है वो है आपकी ford की mustang mach e। यहाँ पर दोस्तों ford ने री एंट्री को लेकर अभी बहुत ज्यादा स्पेकुलेशंस हो रहे हैं और अगर ये ब्रांड इंडिया में एंटर करता है तो ये अपना मारामलाई नागर प्लांट जेएसडब्ल्यू ग्रुप के साथ में डील करेगा और वहां पर आपकी नई endeavour और रेंजर जो है वो स्पॉट की गई है ऑलरेडी। उसके साथ साथ वहां पर mustang mach e भी प्रोड्यूस की जा सकती है। दोस्तों यहाँ पर ford इंडिया में mustang mach e को लाना चाहता है और यहाँ पर उसके नाम को ट्रेडमार्क करवा लिया गया है। अगर ग्लोबली इस मॉडल की बात करें तो यहाँ पर आपको बहत्तर किलोवाट आवर से 91 किलोवाट आवर तक की बैटरी पैक देखने को मिल जाती है, जिसमें आपके रियल व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन दोनों देखने को मिलते हैं। जो बेस मैकी आती है उसके अंदर आपको 269 बीएचपी की पावर और 430 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिल जाता है। हालांकि जो इसमें बड़ा बैटरी पैक आता है वहां पर आपको दो सौ चौरानवे बीएचपी की पावर और 530 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क देखने को मिलता है। इस गाड़ी की अगर ड्राइविंग रेंज की मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको 600 किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज देखने को मिल सकती है और कुछ स्पेसिफिक वेरिएंट्स में जो इंडियन मार्केट में अभी डिस्क्लोज नहीं हुए हैं, जो जीटी वेरिएंट होगा इस गाड़ी का वो चार सौ सतासी बीएचपी और 850 न्यूटन मीटर्स का पीक टॉर्क तक लेकर जा सकता है और यहाँ पर इसकी रेंज जो है वो 489 किलोमीटर तक हो सकती है। अगर इसके कंपटीशन की मैं बात करूं तो ये Audi Q8 e-tron और Mercedes EQE को कॉम्पीट करेगी। दोस्तों दूसरी गाड़ी होने वाला है पिकअप ट्रक आपका और ये होगा आपका new Fordranger. Ford Ranger का जो फ्रेम है, लैडर फ्रेम, वो endeavour वाला ही है और यहाँ पर इन दोनों के अंदर आपको सेम इंजन लाइनअप देखने को मिल सकता है। इन दोनों गाड़ियों के 2024 के एंड तक सेल पे जाने की उम्मीदें हैं और इंटरनेशनल मार्केट में यहाँ पर आपका दो इंजन ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं। पहला आपका आ जाता है 2.3 लीटर इंजन जो 270 bhp की पावर जनरेट करता है और दूसरा आ जाता है 2.7 लीटर टर्बो V6 इंजन जो 315 bhp की पावर जनरेट करता है। दोस्तों, इस गाड़ी के अंदर ये जो इंजन हैं, इनको पेयर किया गया है 10 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में, जो आपको टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव लेआउट में देखने को मिल जाते हैं। ये गाड़ी इंडिया में आती है तो इसका कंपटीशन हम सभी को पता है टोयोटा हाइलक्स के साथ और Isuzu D Max V Cross के साथ में होगा। तीसरी और सबसे फेवरेट गाड़ी मेरी dream car new Ford Endeavour. Third generation Ford Endeavour आपकी बहुत सारे एडवांस फीचर्स के साथ में आएगी और यहाँ पर आपको ओल्ड जनरेशन को भूल जाओगे जो कि हमें देखने को मिलती थी। इसके इंटीरियर में आपका बहुत सारे नए फीचर्स आएंगे, जैसे कि 12 इंच का portrait oriented touch screen infotainment system, fully digital instrument console, 360 degree camera, multiple airbags और बहुत कुछ। इसके जो डिजाइन है वो आपके एफ फिफ्टी पिकअप ट्रक से लिए जाएंगे और यहाँ पर इसके जो कंपटीशन होगा वो आपका जैसे पहले होता था टोयोटा की Fortuner, Gloster, Isuzu M U X से होगा। ग्लोबल मार्केट में ये गाड़ी फोर्ड एवरेस्ट के नाम से अवेलेबल है और वहां पर इसका मल्टी पावर ट्रेन ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अभी ये कंफर्म नहीं है कि इंडिया के लिए इसका कौन सा इंजन ऑप्शन फाइनल किया जाएगा। दोस्तों, इन तीनों गाड़ियों के बारे में आपके क्या व्यूज हैं जरूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा और अगर ये आती हैं तो इनमें से कौन सी आप लेना पसंद करोगे वो भी बताइएगा। Thank you so much for watching it. Bye bye, take care of yourself and remember always drive safe. Bye bye दोस्तों।